देखते रहे यूबी एन जीरो एट ब्यावरा से रोहित मेबाले की रिपोर्ट आज ब्यावरा नगर में आम आदमी पार्टी के द्वारा ब्यावरा बिदान सवा के घोसित उम्मीद बार कालू राम और राजगर बिदान सवा के घोसित उम्मीद बार गोबर्दन सिंग तवर तथा पार्टी के विविन अधिकारी और सायोगियों के द्वारा एक जुलूस निकाला गया आज से ही जनता से जन संपर्क करना प्रारंब कर दिया पिरत्यासियों को जीत दिलाने के लिए ततक कांग्रेस और बीजेपी को अपने जारू से साफ करने के लिए तत पर है स्टाम में काम किया है वो ही मद्रदेश में अम करने जा रहा है हमारी जो गोशणा पत्र है उसको हमने जनता के लिए विश्वास में लेने के लिए हमने उसको सो रुपे के स्टाम sorcery किया है उसमें हमने तीस सर्थें जो लिखके दी हैं वो हमको मद्ध प्रदेश में करना है हमारे जुमले अन्पाल्टियों जैसे जुमले ना हो और आज तक किसी भी पाल्टी ने एसा अनुवन और घोष्णापद जारी नहीं किया है कि जो कि हमने जिल्ली में जो घोष्णापद जारी हुआ थ उसमें हमारी पचास कंडिशन ने लिखके दी थी उसमें हमारी दो कंडिशन बाकी रह गई है यह तो पूमराज का दर्जा और जनलोक पालबिल इसी तरह से हमारी मद्ध प्रदेश की जनता के लिए हमने उसमें तीस मुद्धे रखे गए हैं सातियों पहला किसानों का आज तक दोनों पाल्टी सितर साल में नहीं कर पाई है वह अर्विन केजरी वालने एक इमानदार पाल्टी है जिद दिली में उनने जो वादा फुरा किया है वह पूनराज का दर्जार नहीं होते हुए भी इतनी मुष्खिनों में उनने काम किया है हमारे मद्ध अगर नहीं करते हैं तो आरे उपर 400 बीची का केस डायर कर सकते हैं जय हिंद जय भारत साथियों तो व्यावरा की जनता के लिए अमारा यहां पर यह संदे से कि जो व्यावरा में जितना विश्टाचार हुआ है वह एक परसेंड हमारी सरकार नहीं होने देगी और आने वा सवा राजगर आप पार्टी ने आपको राजगर से वुषित किया और राजगर से मुझे बीचेंग पत्यक्षी भुषित किया गया है और मेरी आम आंटींड था आम पार्टी द्वारा आबार मैं जनता के सुवा के लिए आया हूँ और बना शिवराज सिंग परमा सुखालिया विदानसाबा चेद व्यावरा बिष्टिक राजग्याद से कालू राम जी का स्वागत करता हूं उनको जो विदानसाबा व्यावरा से उम्मीदवर बना गया है